अज आपन या पंचे गविया चेकिसा आया कारेक्रामा आंतरगद गाई चा शेन गुमुतरा आनि गाई पोसुन मिलना रे जे काई पंचे गविया आए याचा आपले देनें दिन जिवनात आनें ने साधरनमत होए आनि हे महत्वजर आपन सर्वानी समझुन गेतल तो कुटलाई शेतकरी गाई कजीच विकनर ने स्री श्वामी समर्थ महराज जी उस गुरु परंपरा को आगे बढ़ाते हुए परमादर निये मोरे दादा जी उनका पूरा चिरंजीवी परिवार आप सभी को मेरा नमन है जितना भी स्वास्त से संबंधित गरंथ लिखे हैं इन गरंथों को जब हमने टटोला तो उसमें गाय का उपियोग इतना जादा था कि अगर इन सब को एक कत्रित करके और एक अलग से यदि एक सहिता बना दी जाए तब वो दुनिया के किसी भी medical science पर भारी पड़ सकता है हम जो स्वास लेते हैं न कितना oxygen पीते और 24 घंटा में कितनी बार स्वास लेते यदि आपको 250 लिटर oxygen मिल गया तो आपके सरीर में कभी वायू दोश नहीं हो सकता है और दूसरी तरफ हमरी गाय का जो तूप है इस तूप को यदि आप अपने घर में एक दीपक में जला दो एक दीपक में कितना तूप आता है दस मिली लीटर या पंदर मिली लीटर एक चमच नहीं तो दो चमच आप प्रती दिन अपने घर में गाय के तूप का एक दिया जला दो ये मेडिकल साइंस की रिपोर्ट में कहता हूँ कि ओ दिया बुझने के तीन घंटे के बाद कि जो गाय आमरे बारतिय मुलतत्व की वो विदेशों की गाय से कम दूद देती तो उनकी दूद की ख्षमता केसे बढ़ा सकते और तीसरा सवली है कि उस दूद में फैट का प्रमन केसे बढ़ा सकते जिससे कि हमारे की सनों को जादा से जादा भाव मिल सके क्योंकि 25 रुपे लिटर तक भाव गिर गया था तो उसके लिए मुझे मारगदर शन्की जी उसका ताक पीलो ऑसधी का काम लोनी खालो ऑसधी का काम उसका घी बना के खालो ऑसधी का काम गाय को सुखा के गोरी बना करके उसका चूरन बना के तिर्फला की तरह फाक लो औस दी का काम गाय के गोरी को जला के कोईला बना लो खालो वो भी औस दी का काम उसको जला के राख बना लो भसम लगा लो लगाओ नहीं खालो वो भी औस दी का काम गाय का मुत्रे, ऐसे गाय जब देती है ना, ऐसे छान के पीलो तब भी औस दी का काम, कपड़े से छान के पीलो तब भी औस दी का काम, उसको गरम करके अर्क बना के पीलो तब भी औस दी का काम, अर्क को फिर से अर्क बना लो तब भी औस दी का काम, गाय के गब्यों का कोई भी रुपांतरन कर लो उसका औस दिये गुन कमता नहीं बढ़ता है दूद से अच्छा दही दही से अच्छा ताक ताक से अच्छा लोनी और लोनी से भी अच्छा तू